हेलो फ्रेंट वेलकम तो माँ चैनल टैक मदूकर फ्रेंट्स आज मेरे पास है रेडमी के 50 है फ्रेंट्स यह बहुत धी पावरफुल डिवाइस है क्योंकि इसके अंदर आपको देखने के लिए मिल जाता है मीडियाटेक डिमेंसिटी 8100 5G प्रोसेसर फ्रेंट्स यह बहुत ही पावरफुल प्रोसेसर और प्राइस बहुत ही अच्छी रखे गई है 26000 से दोस्तों यह स्कार्ट हो जाता है और अगर आपके पास ICICI का अगर कार्ड है तो 3000 का फ्रेंट्स आपको वहां डिसकाउंट देखने के लिए मिल जाएगा इसी के साथ दोस्तों मैंने कैमरे का टेस्ट भी किया और भी दोस्तों कई टेस्ट किया तो इस वीडियो में दोस्तों आप बने रहे ना और चैनल को पर फ्रेंट्स अगर आप पहली पा रहे हैं तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर ले ना क्योंकि मैं आपके लिए ऐसी ही लिटेस्ट वीडियो लेकर आता रह पैनल तो दोस्तो बॉली कार्वोनेट के साथ है और 8.8 mm की दोस्तो ये थिकनेस के साथ है तो थिन डिवाइज इतना ज्यादा मॉटर डिवाइज नहीं है इसी के साथ-साथ 200 ग्राम दोस्तो इसमें आपको वेट देखने के लिए मिल जाता है लेकिन बिलीब जब आप इसे ह होगी 144 हट्स पे रन करेगी और ये अडेप्टिव रीफ्रेश रेट है यानि कंटेंट के अकॉर्डिंग दोस्तो ये स्विच हो जाएगा जब आप मूवी देखते हैं तो 30 fps पे चला जाएगा गेमिंग खेलते हैं तो 90 fps और जो नॉर्मल ही मान के जलिए जब आप स्क्रो देखने के लिए मिल जाता है लेकिन देखो इसमें आपको सूपर एमोलेड डिस्पले देखने के लिए नहीं मिलेगी डॉल भी कंटेंट भी देखने और तभी मजाता है जब डिस्पले सूपर एमोलेड हो फ्रेंट इसी के साथ साथ की दोस्तों ये प्रोटेक्शन के आप देख सकते हैं कि quality आपको कैसी देखने के लिए मिल रही है friends और इसमें HDR 10 भी आपको देखने के लिए मिल जाएगा जिसे YouTube पर आप HDR वीडियो प्ले कर सकते हैं और Netflix और Amazon पर आप HDR content में वीडियो प्ले कर सकते हैं friends और वहीं अब हम बात करेंगे इसके camera set up की तो friends on paper इसमें आपको camera काफी better देखने के लिए मिल जाता है और मैं आपको बता दूँ कि company ने इस पर gaming को दोस्तो टार्गेट किया camera को टार्गेट नहीं किया लेकिन फिर भी friends मैंने काफी test की इसके अंदर और यह जो वीडियो शूट हो रही है यह 1080p 30fps पर शूट हो रही है आप quality देख सकते हैं किस तरीके कि आपको quality देखने के लिए मिल रही है अभी देख ब्यूटिफिकेशन मैंने on नहीं कर रखा लेकिन आप देख सकते हैं के face में कहीं न गहीं थोड़ी स्मूटनेस इसमें आपको देखने के लिए मिल जाती है बागी आप मुझे comments करके बताना कि आपको इसका front facing camera front कैसा लग रहा है अभी मैं आ चुका हूँ पार्क में और यह जो video shoot हो रही है 1080p 30fps पर shoot हो रही है और इसमें 60fps का भी option देखने के लिए मिल जाता है front के अंदर और आप देख सकते हैं कि यह artificial light लगी हो है लेकिन इसने noise को काफी हद तक reduce कर रखा है friends तो front camera की अगर बाते हैं हो काफी अच्छे तरीके से work कर रहा है friends night में जैसे कि आप देख भी सकते हैं और यह एक और वीडियो जो कि मैंना 1080p 30fps पर शूट किया है इसमें आप देख सकते हैं clarity वीडियो के अंदर आपको कैसी देखने के लिए मिल जाती है इसी के साथ साथ यह Ultra HD 4 के वीडियो है यह friends मैं अभी walking कर रहा हूँ और walking के time में आप देख सकते हैं कि कितना इसके अंदर आपको जर्कीनेस देखने के लिए मिल जाता है और इसी के साथ साथ इसके rear camera से मैंने कुछ picture भी capture की है जैसा कि आप देख सकते हैं तो result आपको काफी better देखने के लिए मिल जाता है natural face tone है friends और यह portraits mode के साथ है तो portraits mode में भी आपको काफी better results देखने के लिए मिल जाएगा और यह leaf को आप देख सकते हैं तो यहाँ काफी एक तरीके से natural के पास है और इस pictures में friends आप देख सकते हैं तो result ही थोड़ा कहीं नगी natural type दिखा रहा है friends और यह yellow color आप देख सकते हैं कि इसने सही से present किया है friends और यह एक और picture है जो कि मैंना HDR enable करने के बाद दोस्तों capture किया है और आप देख सकते हैं इसना dynamic range को ठीक ठाक दोस्तों capture कर लिया है और यह एक video जो कि मैंना 4K 30fps पर शूट कि आप देख सकते हैं कि इस तरीके कि आपको noise देखने के लिए मिल जाती है और यह 1080p 30fps पर भी आप देख सकते हैं कि stability और noise कैसी देखने के लिए मिल जाती है और यह 60fps का result है friends तो result कैसा आप comments करके मुझे जरूर बताना और यह low light condition में friends मैंने pictures capture की है और आप देख सकते हैं इसने face को कही ना कहीं smooth कर दिया है और यह portrait mode के साथ है तो portrait आपको ठीक ठाक देखने के लिए मिल जाता है वहीं leaf आप देख सकते हैं कहीं ना कहीं हमें natural देखने के लिए मिल जाते हैं और noise भी इतनी ज़्यादा देखने के लिए नहीं मिलती है लेकिन इस pictures में आप साफ साफ देख सकते हैं इसमें noise भी आपको देखने के लिए मिल जाती है और details भी इतनी better नहीं है friends और वहीं इसमें आपको front camera 16 megapixel का देखने के लिए मिलेगा तो ये front इसका result है और ये portraits mode के साफ है तो rear camera भी आपको ठीक इसका देखने के लिए मिल जायेगा और ये मैंना indoor के अंदर shoot की थी studio के अंदर आप देख सकते हैं तरीके कि आपको pictures के अंदर details देखने के लिए मिल जाते हैं तो color stone आपको काफी better देखने के लिए मिल रही है friends और वहीं ये low light condition में selfie है और ये portraits mode के साथ है और वहीं इसमें आपको 8 megapixel का ultra wide angle camera देखने के लिए मिल जायागा तो ये result है ultra wide angle camera का और वहीं इसमें आपको 2 megapixel का macro camera देखने के लिए मिल जायागा MediaTek Dimensity 80-100 5G processor देखने के लिए मिलेगा फ्रेंट से गेमिंग के अंदर काफी capable processor है heavy से heavy अगर आपको multitasking करने है इस device के अंदर आप easily कर सकते है और ये 5 nanometer की technology पे run करता तो battery efficient processor है इसी के साथ-साथ 8,22,000 आपको इसमें Antipo score देखने के लिए मिल जाएगा और BGMI का फ्रेंट मेंने test भी किया जैसे के आप देख सकते है smooth में आपको 90 FPS वाला option भी देखने के लिए मिल जाएगा तो gaming friends इसमें आप बहुत ही smoothly तरीके से कर सकते है और इसके अंदर आपको 3.5 mm headphone jack का support भी देखने के लिए मिलेगा तो यह gamers के लिए कहीं न कहीं better है और इसी के साथ-साथ इसमें आपको X-axis leaner motors भी देखने के लिए मिल जाएगी तो haptic feedback भी friends gaming के दौरान आपको काफी better देखने के लिए मिलेगा और इसी के साथ-साथ इसमें आपको liquid tooling 2.0 देखने के लिए मिलेगा यानि अगर आप market अलिए gaming अगर करते हैं और heat अगर होता भी है तो heat को यह बहुत ही जल्दी absorb कर लेगा तो प्रोसेसर की अगर बात करें और processor इसमें आपको काफी better देखने के लिए मिल जाता है friends और वहीं इसमें आपको LPDDR 5 का RAM देखने के लिए मिलेगा अर UFS 3.1 का support इसमें देखने के लिए मिल जाएगा यानि read and write की speed आपको काफी इसमें वेटर देखने के लिए मिल जाएगी MHD powerful battery देखने के लिए मिलेगी हाँ one day का आपको easily battery backup इसमें देखने के लिए मिल जाएगा इसी के साथ 67 watt की दोस्तों इसमें आपको turbo charging देखने के लिए मिलेगी जो कि आपके phone की बैटरी को बहुत ही जल्दी चार्ज कर देगा और वहीं हम बात करेंगे इसके कुछ additional points के बारे हैं तो friends इसमें आपको side fingerprint scanner का support देखने के लिए मिलेगा तो काफी अच्छे तरीके सा लॉक अनलॉक कर रहा है इसी के साथ dual stereo speaker देखने के लिए मिल जाएगा जो कि technology यूज की है Dolby Atmos की जो कि आपको surround sound दोस्तों provide कराएगा इसी के साथ-स Bluetooth 5.10 का इसमें आपको support देखने के लिए मिलेगा Wi-Fi 6 के साथ और वहीं हम आज आते हैं मेरे opinions के हैं इस device को लेगा तो सबसे बहुत इसमें आपको Super AMOLED display देखने के लिए नहीं मिलता अगर मैं gamer हूँ तो शायद मुझे इस चीज की need ना हो क्योंकि इसमें आपको brightness दोस्तों ठीक देखने के लिए 650 nits का peak brightness जैसा कि आपने देखा भी था इसलिके साथ-साथ इसमें refresh rate आपको काफी better देखने के लिए 144 अट गई company आपको provide नहीं करवा बाती इसमें आपको काफी better and advance level का देखने के लिए मिली रहा है MediaTek Dimensity 8100 तो कि आप one of the best chipset friends इसे आप बोल सकते हैं इस price range के अंदर और इसमें दो वे इंट आपको देखने के लिए मिलेंगे 6GB 108GB 26,000 में देखने के लिए मिल जाएगा और 8GB RAM 256GB इंटर 29,000 से स्टार्ट होता है और अगर आपके पास ICICI का काड है तो 3000 ही आपको वहां discount भी मिल दाएगा फैंट तो कैसा लगा फैंट से आपको वीडियो वीडियो फैंट्स अगर ही आपको अच्छा लगा हो तो फैंट साफ चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना क्योंकि मैं आपके लिए ऐसी ही लेटेस्ट वीडियो लेकर आता रहता हूं ओके नाइच्यू फैंट्स